जय हिंद दोस्तों, welcome back to Army Boy YouTube channel. आज हम जीके के टॉप 30 मिक्सिंग प्रश्नों का टेस्ट लगाएंगे जो कि आपके आर्मी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। आज प्रश्नों की संख्या 30 रहेगी। आपके लिए जो टारगेट रहेगा 25 क्वेश्चन का आपके लिए टारगेट रहेगा। सभी क्वेश्चन आपको हिंदी और इंग्लिश में देखने को मिल जाएंगे। याद रखें, रोज सुबह 11 बजे हमारी लाइव क्लास होती है, तो रोज सुबह 11 बजे हमारे साथ जुड़ जाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है, यूएनओ में कितने देशों के पास वीटो पावर उपलब्ध है? जो वीटो पावर है ये कितने देशों के पास है? 5 देशों के पास आपकी वीटो पावर है। याद रखें, यहां से क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है, संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने परमानेंट मेंबर हैं? तो परमानेंट आपके मेंबर जो है, स्थायी सदस्य कितने हैं? 5 सदस्य हैं जिनके पास वीटो पावर है, जिसमें आपका चीन आ जाता है, यूएसए आ जाता है, फिर आपका इंग्लैंड आ जाता है और एक आपका रूस आ जाता है। पांचवा देश आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, पांचवा कौन सा देश है जिसके पास वीटो पावर है। क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने है, सीवी रमन को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया था? In which year did the CV CV Raman get the Nobel Prize? 1940 में, 1921 में, 1930 में या इनमें से कोई नहीं। सीवी रमन को फिजिक्स में, याद रखें सीवी रमन को फिजिक्स में दिया गया था नोबेल प्राइज, और इन्हें कब दिया गया था? 1930 में इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया था। क्वेश्चन नंबर दो आपके, क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने है, भारत रत्न पाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? भारत रत्न पाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? Who was the first person to receive the Bharat Ratna? Doctor Rajendra Prasad, Pandit Jawaharlal Nehru, doctor S Radhakrishnan या इनमें से कोई नहीं। इनमें से किस व्यक्ति को सबसे पहले भारत रत्न प्राप्त हुआ था? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, एस राधाकृष्णन को है जो है सबसे पहले भारत रत्न प्राप्त हुआ था। क्वेश्चन नंबर 4 आपके सामने है, ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाला पहला भारतीय कौन था? ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाला पहला भारतीय संगीत निर्देशक कौन था? यहां पर आपका इंडियन म्यूजिक डायरेक्टर आपका पूछा हुआ है जिसने सबसे पहले ऑस्कर अवार्ड जीता था। ऑप्शन आपके सामने है R R D Burman, A R Rahman, Honey Singh या फिर अरिजीत सिंह। सिंपल था क्वेश्चन, आपको पता होना चाहिए ऑस्कर प्राप्त करने वाला पहला इंडियन म्यूजिक डायरेक्टर जो था ये कौन थे? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, A R Rahman. A R Rahman जो है इन्हें जय हो फिल्म के लिए और स्लम डॉग, ठीक है, जय हो एक गीत है आपका और स्लम डॉग एक गाना है, ठीक है, उसमें इन दोनों गानों के लिए इन्हें जो है दो बार ऑस्कर पुरस्कार मिल चुका है। किसके लिए? म्यूजिक डायरेक्टर के लिए। क्वेश्चन नंबर चार आपके, क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, चुनाव आयोग का मुख्यालय कहां पर स्थित है? चुनाव आयोग का मुख्यालय कहां पर स्थित है? Where is the headquarter of the election commission located? Option आपके मुंबई, नई दिल्ली, कोलकाता या फिर बेंगलुरु। चुनाव आयोग का मुख्यालय कहां पर स्थित है? जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, नई दिल्ली में आपका चुनाव आयोग का मुख्यालय स्थित है। क्वेश्चन नंबर छह है, स्वर्ण मंदिर कहां पर स्थित है? स्वर्ण मंदिर जो है यह आपका कहां पर स्थित है? Where is the golden temple located? Option आपके जालंधर, अमृतसर, रोपड़ या फिर चंडीगढ़। सिंपल सा क्वेश्चन है और क्वेश्चन जल्दी से आंसर बताइए। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, अमृतसर में स्थित है। यहां से आपको क्वेश्चन आके पूछता है कि स्वर्ण मंदिर की स्थापना किसने करी थी, किस सिख गुरु ने स्वर्ण मंदिर की स्थापना करी थी? जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर सात है, कामायनी के लेखक कौन है? Who is the author of the Kamayani? Option आपके वाल्मीकि, विष्णु शर्मा, जयशंकर प्रसाद या फिर इनमें से कोई नहीं। कामायनी की रचना किसने करी थी? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, जयशंकर प्रसाद ने जो है किसकी रचना करी थी? कामायनी की रचना करी थी। क्वेश्चन नंबर आठ है, संतोष ट्रॉफी का संबंध किससे है? संतोष ट्रॉफी जो है ये किस खेल से संबंधित है? Santosh trophy is related to which sports? Option आपके क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल या फिर टेनिस। संतोष ट्रॉफी जो है किस खेल से संबंधित है आपकी? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, फुटबॉल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, किस देश का लिखित संविधान नहीं है? यहाँ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अगर पूछा जाए सबसे बड़ा लिखित संविधान या फिर विशाल संविधान किस देश का है तो भारत अपना रहेगा। अगर पूछा जाए किस देश का लिखित संविधान नहीं है तो सही आंसर रहेगा option number D England. England में अभी भी राजाओं का राज चलता है, ठीक है, यहाँ प्रधानमंत्री हो, ठीक है, प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट आपकी जो भी होते हैं, पर तब भी जो है इस पे जो है आपके इंग्लैंड में राजाओं का शासन चलता है। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है? मोहनजोदड़ो जो है ये आपका कहाँ पर स्थित है?
ऑप्शन आपके हैं गुजरात में, राजस्थान में, सिंध, पंजाब, सखर में या इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद होगा मोहनजोदड़ो जो है सिंधु सभ्यता का एक स्थल है जो कि कहां पर स्थित है? सिंध पाकिस्तान में स्थित है। ठीक है, पाकिस्तान के किस किस जिले में या किस राज्य में? तो ये आपका कस कस्कर, ठीक है, कसखर, कस्कर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हजारीबाग कहां पर स्थित है? Where is the Hazaribagh located? Option आपके जम्मू कश्मीर, झारखंड, उत्तराखंड या फिर छत्तीसगढ़। हजारीबाग कहां पर स्थित है? सही आंसर क्या रहेगा? तो ऑप्शन नंबर बी झारखंड इसका सही आंसर रहेगा। हजारीबाग जो है आपका कहां पर स्थित है? झारखंड में स्थित है। क्वेश्चन नंबर बारह है, मुगलों की आधिकारिक भाषा क्या थी? जो आपके मुगल थे इनकी आधिकारिक भाषा क्या थी? ऑप्शन आपके हैं तुर्की, उर्दू, फारसी या फिर Hindi. What is the officially language of the Mughal dynasty? तो मुगल डायनेस्टी की जो ऑफिशियली भाषा या फिर आधिकारिक भाषा थी वो क्या थी? फारसी थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, 1930 में पहला गोलमेज सम्मेलन कहां पर हुआ था? अब याद रखें 1930, 31 और 32 में तीन गोलमेज, पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीन गोलमेज सम्मेलन आपके हुए थे। 1930 में जो गोलमेज सम्मेलन आपका हुआ था ये कहां पर हुआ था? ऑप्शन आपके न्यूयॉर्क, लंदन, पेरिस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, लंदन में हुआ था पहला गोलमेज सम्मेलन। क्वेश्चन नंबर चौदह है, द इनविजिबल मैन के लेखक कौन है? Who is the author of the invisible man? Book याद रखनी है, करंट वाली भी आपको, और जो आपकी प्राचीन इतिहास से संबंधित बुक है वो भी आपको याद रखनी है। मॉडर्न भी आपकी अब एग्जाम में पूछने वाला है और पुरानी तो पूछी ही जाती है। तो जल्दी से बताइए the invisible the invisible man के लेखक कौन है? तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही रहेगा? ऑप्शन नंबर रहेगा बिल्कुल ए करेक्ट रहेगा, H G Wells. H G Wells जो है, ठीक है, वेल्स जो है ये आपके किसके लेखक हैं? द इनविजिबल मैन के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? Which is the largest planet in the solar system? Option आपके शनि, वरुण, बृहस्पति या फिर बुध। जल्दी से बताइए इनमें से कौन सा ग्रह सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, बृहस्पति जो है इस सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है।
क्वेश्चन नंबर 16 है, स्वेज नहर किन दो सागरों को आपस में जोड़ती है? जो स्वेज नहर है ये किन दो सागरों को सिया को जो है साथ में जोड़ती है? ऑप्शन आपके हैं लाल सागर और भूमध्य सागर, हिंद महासागर और भूमध्य सागर, लाल सागर और बंगाल की खाड़ी, या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए स्वेज नहर जो है किन सागरों को आपस में जोड़ती है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। रेड सिया एंड जो आपके भूमध्य सागर है इन दोनों को आपस में जोड़ती है स्वेज नहर। क्वेश्चन नंबर 17 है, चंद्रयान 1 को कब लॉन्च किया गया था? जो चंद्रयान यानी चंद्रयान मिशन 1 है इसे किस वर्ष लॉन्च किया गया था? ऑप्शन आपके 22 अक्टूबर 2008, 22 अक्टूबर 2001, 2000 में, 22 जुलाई 2018 या फिर 22 जुलाई 2019। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। चंद्रयान मिशन 1 जो है इसकी लॉन्च या फिर इसे जो है 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था। क्वेश्चन नंबर 18 है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है साथ में, चंद्रयान मिशन 2 को किस तिथि को लॉन्च किया गया था? जो मिशन 2 है चंद्रयान, इसे किस वर्ष लॉन्च किया गया था? ऑप्शन आपके हैं 22 अक्टूबर 2008, 2000 में, 22 जुलाई 2018 में या फिर 19 में। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। 22 जुलाई 2019 को चंद्रयान 2 जो है इसे लॉन्च किया गया था। क्वेश्चन नंबर 19 है, 1965 के भारत पाक युद्ध में भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? जो 1965 में भारत पाक युद्ध हुआ था उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? Was the Prime Minister of the India at the time of 1965 India Pakistan war. Option आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, मदन मोहन मालवीय, इंदिरा गांधी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। लाल बहादुर शास्त्री जो थे 1965 में भारत पाक युद्ध के समय जो थे क्या थे, हमारे देश के प्रधानमंत्री थे। आपके आपको नाइन्टी टू, सिक्सटी टू की होगी, 72 की भी याद रखनी है, फिर आपको 1990 वाली कारगिल वॉर की भी याद रखनी है, उस समय प्रधानमंत्री कौन थे। क्वेश्चन नंबर 20 है, प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस जो है इसे किस साल मनाया गया था? हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, तो किस साल को 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया गया था? तो 1974 5 जून, 5 जून 1974 को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। क्वेश्चन नंबर 21 है, क्वेश्चन है गीत सेठी किस खेल से संबंधित है? गीत सेठी किस खेल से संबंधित है? Geet Sethi is related to which sport? Option आपके बैडमिंटन, टेनिस, बिलियर्ड्स या फिर वॉलीबॉल। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। बिलियर्ड्स यानी इसे हिंदी में स्नाइकर कुछ स्निकर कुछ करके कहते हैं, अब मुझे याद नहीं आ रहा ये आपके किससे संबंधित है, बिलियर्ड्स से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 22 है, राज्यसभा की एक तिहाई जगह को भरने के लिए प्रत्येक डैश वर्ष में चुनाव होते हैं। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं, टोटल सदस्य आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं कितने होते हैं। इनके हर साल 2 वर्ष बाद जो है, ठीक है, हर साल 2 वर्ष बाद जो है इनके चुनाव करवाए जाते हैं। मान लीजिए राज्यसभा में टोटल है 30 सदस्य, जिसमें से आपके 10, 10 और 10, इन 10 का चुनाव 2 साल बाद होगा, इनका भी 2 साल बाद होगा, इनका भी 2 साल बाद होगा, ठीक है। यानी राज्यसभा के हर एक तिहाई सदस्य जो होते हैं उन सभी का चुनाव जो है हर 2 साल बाद होता है। तो यहां से आपको याद रखना है, क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है, की अध्यक्षता कौन करता है? संयुक्त, अ, जो बैठक बुलाता है वो कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाता है। और इसकी अध्यक्षता कौन करता है? राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा अध्यक्ष या फिर विधानसभा अध्यक्ष। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। लोकसभा स्पीकर जो होता है आपका दोनों सदनों की संयुक्त बैठक अध्यक्षता करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, शुंग वंश का संस्थापक कौन था? शुंगा वंश का, ठीक है, शुंग वंश का संस्थापक कौन था? ऑप्शन आपके हैं वसुमित्र, पुष्यमित्र, अग्निमित्र या इनमें से कोई नहीं। शुंग वंश का संस्थापक कौन था?
ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा पुष्यमित्र। पुष्यमित्र जो है ये किसके संस्थापक माने जाते हैं? आपके शुंग वंश के संस्थापक माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, कल्हण कृति राजतरंगिणी में डैश का इतिहास मिलता है। जो आपकी कल्हण की कृति है यानी एक बुक है राजतरंगिणी, इसमें किस का इतिहास प्राप्त होता है? बंगाल का, कश्मीर का, मौर्य काल का या इनमें से कोई नहीं। सिंपल सा क्वेश्चन आपका और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां से आपका कश्मीर का इतिहास मिलता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। कल्हण की राजतरंगिणी में पश्चिम बंगाल, माफ करें, कश्मीर का क्या मिलता है हमें? इतिहास प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचतंत्र के लेखक कौन है? Who is the author of Panchatantra? Option आपके हैं वाल्मीकि, विष्णु शर्मा, जयशंकर प्रसाद या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए पंचतंत्र के लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, विष्णु शर्मा द्वारा लिखी गई थी पंचतंत्र। क्वेश्चन नंबर 27 है, गुगली शब्द संबंधित है। The word googly is related to, तो आपने क्रिकेट देखा हो तो आपको पता होगा यहाँ पर आपकी जो स्पिनर होते हैं उनके द्वारा एक बॉल फेंकी जाती है, उसे क्या कहते हैं? गुगली बॉल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 28 है, चौहान वंश का अंतिम शासक कौन था? जो पृथ्वीराज चौहान थे इनका अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन आपके हैं पृथ्वीराज चौहान प्रथम, पृथ्वीराज चौहान तृतीय, पृथ्वीराज चौहान द्वितीय या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए चौहान वंश का अंतिम शासक कौन था? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, पृथ्वीराज चौहान तृतीय जो थे आपके चौहान वंश के अंतिम शासक थे। क्वेश्चन नंबर 29 है, बाघ गुफा किस राज्य में स्थित है? Tiger cave is related to which state? Madhya Pradesh, Arunachal Pradesh, Maharashtra या फिर मेघालय। बाघ गुफा जो है ये किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। लास्ट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंसुलिन की खोज किसने करी थी? जो इंसुलिन है इन इसकी खोज किसने करी थी? ऑप्शन आपके हैं Frederick Banting, Louis Pasteur, G Marconi या फिर ग्राहम बेल। इंसुलिन की खोज किसने करी थी?
ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, फ्रेडरिक बेटिंग ने। फ्रेडरिक बेटिंग ने जो है किसकी खोज करी थी? इंसुलिन की खोज करी थी। या फिर आपको ऑप्शन दो देखने को मिल सकते हैं, फ्रेडरिक और वेस्ट, ठीक है, फ्रेडरिक और वेस्ट इन दोनों ने जो है इंसुलिन की खोज करी थी। मैक्सिमम आपके फ्रेडरिक ही ऑप्शन में देखने को मिलते हैं। जल्दी से बताइए 30 में से आपका कितना स्कोर रहा। अगर आपके 20 25, ठीक है, 20 और 25 में स्कोर रह रहा तो, तो आपकी तैयारी अच्छी चली हुई है, 25 से अधिक रहता तो बहुत ही अच्छी आपकी तैयारी चली हुई है। बाकी अपना ख्याल रखना है आपको, अपने घर वालों का ख्याल रखना है। मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए, खुश रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए। जय हिंद, जय भारत।